Hello everyone, once again welcome back to our YouTube channel. So in this video we are going to start our next chapter unit number second को आज की इस क्लास में हम स्टार्ट करने वाले हैं। और यूनिट नंबर टू का जो लेसन नंबर फ़र्स्ट है, संप्रेषण और संचार के विविध रूप तथा संप्रेषण के प्रकार। तो आज की इस क्लास में चैप्टर नंबर वन को हम कंप्लीट करने वाले हैं। चैप्टर नंबर वन के अंदर जितने भी टॉपिक दिए गए हम वन बाय वन सारे टॉपिक को कवर करेंगे। So let's start our class. तो क्लासेस को स्टार्ट करने से पहले एक बार चैप्टर आउटलाइन देख लेते हैं। इसके थ्रू ये पता चल जाएगा कि आज की इस क्लास में हम कौन कौन से ऐसे टॉपिक है जिसको कवर करने वाले हैं। तो जैसे कि देखो स्क्रीन पे आपको काफ़ी सारे टाइप्स दिखाई दे रहे हैं। जैसे संप्रेषण के बारे में पहले तो हम डेफिनेशन पढ़ेंगे, इनके बारे में काफ़ी सारे बेसिक पॉइंट को समझेंगे। उसके बाद में संप्रेषण के प्रकार को पढ़ने वाले हैं, जिसमें हम कम्युनिकेशन के टाइप्स को पढ़ेंगे। अमौखिक संप्रेषण हो गया, मौखिक हो गया, जिसे हम ओरल और रिटर्न कहते हैं, फिर लिखित आ गया, बोध प्रश्न आ गया, से रिलेटेड सारे क्वेश्चन भी होंगे और लास्ट में जाके संप्रेषण की चुनौतियाँ आएँगी कि इसमें कौन कौन से ऐसे प्रॉब्लम है जो कि क्रिएट हो जाते हैं हमारे कम्युनिकेशन में। तो ये कुछ कॉन्सेप्ट है इस लेसन में जिनको हम वन बाय वन कवर करने वाले हैं। So let's start our class without any further delay. तो देखो, हम अपनी डेली लाइफ में रोज़ के दिन में काफ़ी सारे पर्सन से बातचीत करते हैं, चाहे हमारे फैमिली के मेंबर हो चाहे दूसरे पर्सन हो। मतलब कि एक दिन के सिर्फ एक दिन के अंदर देखें तो हम काफ़ी सारे पर्सन से बातचीत करते हैं। अब जिनसे भी बातचीत करते किसी ना किसी लैंग्वेज का यूज़ करते हैं, चाहे हम हिंदी को यूज़ करें, चाहे अगर हमारी कोई लोकल लैंग्वेज है तो हम उसको यूज़ करें, मतलब किसी ना किसी लैंग्वेज का यूज़ करके ही हम आपस में कम्युनिकेट करते हैं। तो इस तरीके से जिसे हम बोलते हैं लैंग्वेज, भाषा, तो इसकी हमारे डेली लाइफ में काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है। अगर हमें भाषा की नॉलेज नहीं रहेगा देन हम आपस में कम्युनिकेट नहीं कर सकते। मतलब कि हम जिस भी पर्सन से बातचीत करते हैं तो हम उस लैंग्वेज का यूज़ करते हैं जिस लैंग्वेज की हम दोनों को समझ हो। जैसे कि मैं आपको हिंदी में क्लासेस प्रोवाइड कर रही हूँ तो आपको भी हिंदी की नॉलेज अच्छे तरीके से, मुझे भी है, तो आपस में हम किस तरीके से इफेक्टिव तरीके से कम्युनिकेट कर सकते हैं, एक दूसरे की बातों को समझ सकते हैं। तो यहाँ पर देखो कम्युनिकेशन पॉसिबल तभी हो पाया जब हम दोनों को इस इस लैंग्वेज की ज़रूरत पड़ रही है और हम दोनों को इस लैंग्वेज की नॉलेज है। तो यहाँ पर देखो जो भाषा है, जो लैंग्वेज है, हमारी डेली लाइफ का एक पार्ट बन जाता है। इसके विदाउट में अगर ये ना हो तो हम आपस में कम्युनिकेट नहीं कर सकते। साथ ही देखो जो भाषा होती है वो सिर्फ और सिर्फ हमारे जो नीड्स है या जो हमारा ऑब्जेक्टिव है सिर्फ उसको फुलफिल नहीं कर, इसके साथ ही हमारे इमोशन कैसे हैं उसको भी डिफाइन करते हैं। अब जैसे कि अगर हम किसी से बातचीत करें तो बातचीत से ही पता चल जाता है कि हम हैप्पी है या सैड है या दुखी है, हमारे बातों से ही पता चल जाता है। तो इससे हम क्या कह सकते हैं, जो भाषा है वो सिर्फ और सिर्फ हमारे ऑब्जेक्टिव को ही कंप्लीट नहीं करते हैं, बल्कि हमारी जो इमोशन है उसको भी संचरण भी करती है। तो इस तरीके से भाषा क्या भाषा क्या है, संप्रेषण का एक मुख्य प्रयोजन बन जाता है और इनका आपस में काफ़ी ज़्यादा घनिष्ठ संबंध हो जाता है, क्योंकि भाषा को संप्रेषण के साधन के रूप में माना जाता है। साधन का मतलब ये है क्योंकि हम जो जैसे कम्युनिकेट करते हैं तो काफ़ी सारे लैंग्वेज है हमारे सामने, हम किसी भी लैंग्वेज का यूज़ कर सकते हैं, लेकिन जितने भी भाषा है, काफ़ी सारे लैंग्वेजेस है हमारे कंट्री में, तो जितने भी ऐसे लैंग्वेजेस है सारे के सारे कम्युनिकेशन का एक साधन के रूप में माने जाते हैं, क्योंकि हम किसी भी साधन का यूज़ कर सकते हैं, चाहे हम हिंदी में बोलें, चाहे हम किसी लोकल लैंग्वेज का यूज़ करें, जिसका भी यूज़ करेंगे वो हमारे कम्युनिकेशन का एक पार्ट बन जाता है। तो इस तरीके से ये एक साधन के रूप में माना जाता है तथा भाषा की लगभग हर परिभाषा में संप्रेषण शब्द विद्वान रहता है, मतलब कि इसकी प्रेजेंटेशन रहती है यहाँ पर। तो इसके साथ में देखो जैसे कि अगर वनस्पति हो गया, विज्ञान हो गया, प्राणी हो गया, मतलब जितने भी आसपास की हमारी चीज़ें हैं ये सारे के सारे हमारे जो पर्यावरण है उसमें इंक्लूड किए जाते हैं और इन सभी से मिलकर हमारा पूरा जो एक नेचर है, पूरा जो एक पर्यावरण है वो पूरा क्रिएट हो जाता है। यहाँ पर देखो जब हम अपने कम्युनिकेशन का यूज़ करते हैं, अपने कम्युनिकेट करते हैं किसी लैंग्वेज का यूज़ करके, तो वहाँ पर ये सिर्फ और सिर्फ हमारे लैंग्वेजेस के थ्रू नहीं बताते, ये हमारे संकेतों को भी बताते हैं। अब ये संकेत या सिंबल किस तरीके के होते हैं, जैसे कि आप देखोगे मैथ में काफ़ी सारे कैसे साइन रहते हैं जिसको हम देख के समझ जाते हैं कि अगर प्लस का साइन हो या माइनस का साइन हो या दूसरे कई सारे ऐसे टाइप्स रहते हैं हमारे मैथ के अंदर कैलकुलेट के टाइम पे, तो हम क्या करते हैं उनके साइन को ही देख के समझ जाते हैं कि ये इस क्वेश्चन में हमें क्या करना है। सेम इसी तरीके से कंप्यूटर की भी काफ़ी सारी भाषा है, गणित में काफ़ी सारे ऐसे लैंग्वेजेस मिलते हैं, यातायात के काफ़ी सारे संकेत है, तो वहाँ पर क्या जैसे कि एक हॉर्न हमें साउंड के थ्रू हम समझ जाते हैं कि हमें क्या करना है, साइड होना है या आगे जाना है पीछे जाना है। तो कहने का मतलब क्या है कि जो एक सिंबल जो होता है ना वो भी एक कम्युनिकेशन में अपने एक पार्ट वहाँ पे अपने आप को योगदान देता है, मतलब कि सिंबल के थ्रू भी हमारा जो कम्युनिकेशन प्रोसेस है वो कंप्लीट होता है। लेकिन जो सिंबल है उससे भी ज़्यादा अगर हम संकेत प्रणाली में देखें तो भाषा का ही सहारा लिया जाता है, तो इसलिए इसको हम ज़्यादा इंपॉर्टेंट मानते हैं। साथ ही देखोगे अगर आप भाषा में जो ये कम्युनिकेशन का जो शब्द है हिंदी में, ये अंग्रेजी के कम्युनिकेशन शब्द के लिए संप्रेषण हो गया, संवाद हो गया, संचारण हो गया, इन सभी को वर्ड को कम्युनिकेशन के अंदर इंक्लूड किया जाता है। अलग अलग संदर्भ दिया जाता है, अलग अलग प्रसंग दिया जाता है, लेकिन इन शब्दों का प्रयोग किया जाता है। और संचार शब्द संस्कृति की चर और समा सम उपसर्ग जोड़कर बनाए जाते हैं, जिसका अर्थ है चलना हो गया, घूमना हो गया, इधर उधर भेजना हो गया, फैलाना, पहुंचाना आदि। तो इस तरीके से आप, आपको इसके बारे में बेसिक सा पॉइंट पता चल गया होगा कि संप्रेषण से रिलेटेड यहाँ पर हम कौन कौन से, मतलब एक तरीके से भाषा के बारे में और कम्युनिकेशन के बारे में हम इस लेसन में डिस्कस करने वाले हैं। अब उसके बाद देखो हमारा जो नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है संप्रेषण एक विवेचन। अब हम क्या करेंगे, संप्रेषण के बारे में थोड़ा सा यहाँ पे नॉलेज को लेंगे। सबसे पहले देखो जो संप्रेषण का विषय क्षेत्र, विषय क्षेत्र है, मतलब इसका जो एरिया है काफ़ी ज़्यादा व्यापक है, काफ़ी ज़्यादा ब्रॉड है। इसके अंदर काफ़ी सारे सूचना हो गया, जानकारी हो गया, हमारे विचार, हमारे भावनाएं, मतलब हमारे जो थिंकिंग है, इमोशन है, इन सभी को यहाँ पर समावेश रहता है, मतलब यहाँ पर ये उपस्थित रहता है, इंक्लूड रहता है।
साथ ही साथ ये हमारे सूचनाओं के थ्रू हमारी जो मानवीय भाषा ही वहाँ पे प्रेजेंट रहता है, मतलब सक्षम रहता है, एक्टिव रहता है, जहाँ पर हम काफ़ी सारे संकेत प्राणियों का भी यूज़ करते हैं। प्राकृतिक भाषा की तुलना में अत्यंत सीमित हो जाता है। तो यहाँ पर देखो जो मानवीय भाषा की एक बहुत बड़ी विशेषता ये रहती है कि यहाँ पर हम जो वर्ड्स का यूज़ करते हैं अपने लैंग्वेजेस के अंदर, उसके काफ़ी सारे उनके मीनिंग हो सकते हैं। जैसे यहाँ पे एग्जाम्पल के लिए देखो, अगर हम ये बोले किसी से कि चाय में मीठा कम है, इसका मतलब क्या है, हमारा जो मीठा वर्ड जो हमने बोला है ये डिनोट कर रहा है चीनी को कि चाय में चीनी कम है। इसके साथ ही अगर हम ये बात बोले चाय के साथ मीठा क्या, तो यहाँ पर मीठा का मतलब क्या है, कोई मिठाई होना चाहिए, कोई स्वीट्स होना चाहिए। तो यहाँ पर देखो कहने का मतलब ये है कि हम जिस भी लैंग्वेजेस का यूज़ करते हैं उसके अंदर किसी एक शब्द के भी काफ़ी सारे मीनिंग बनते हैं। हमारे टाइम पे डिपेंड करता है, हमारे सिचुएशन पे डिपेंड करता है कि हम किस तरीके से उस, उस वर्ड का यूज़ कर रहे हैं। जैसे कि यहीं पे देख लो, मीठा शब्द को दो अलग अलग तरीके से यूज़ किया गया है। तो काफ़ी सारे ऐसे वर्ड है जो कि हमारे लैंग्वेजेस के अंदर इंक्लूड किए जाते हैं। तो इन्हीं सभी सभी के बारे में हम डिस्कस करेंगे। उसके बाद में देखो काफ़ी जो हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जब भी हम संप्रेषण करते हैं तो इसकी प्रक्रिया में कई बार क्या हो जाता है, कुछ प्रॉब्लम क्रिएट हो जाता है, जिसे हम बोलते हैं शोर कहा जाता है, जिसे हम इंग्लिश में नॉइज़ कहते हैं। देखो जब से पहले, सबसे पहले जब हम संप्रेषण करते हैं, जो, संप्रेषण का जो पूरा प्रोसेस है जिसमें सबसे पहले संप्रेषक आता है, उसके बाद वो संदेश भेजता है, उसकी कोडिंग की जाती है किसी न किसी मीडियम का यूज़ करके, देन उसके बाद में डिकोडिंग किया जाता है और जो प्राप्त करता रहता है, जिसे हम प्रापक भी बोल सकते हैं, रिसीवर भी बोल सकते हैं, वो उसको डिकोडिंग करता है और लास्ट में जाके प्रतिक्रिया करता है, मतलब कि फीडबैक करता है। तो ये जो पूरा प्रोसेस है यहाँ से यहाँ तक में, इसके बीच में क्या है, कई बार प्रॉब्लम आ जाते हैं और उन्हीं प्रॉब्लम को हम बोलते हैं नॉइज़ या शोर। तो संप्रेषण का जो हमारा एक पूरा प्रोसेस चलता रहता है जिसके अंदर काफ़ी सारे, ये जो आपको पूरा प्रोसेस दिखाई दे रहा है, काफ़ी सारे ऐसे इसके अंदर इंक्लूड किए जाते हैं एलिमेंट्स को। तो इन सभी का जो मेन पर्पस है हमारे कम्युनिकेशन को ही कंप्लीट करना होता है। तो हम आगे के कॉन्सेप्ट में समझने वाले हैं कि कम्युनिकेशन किस किस टाइप्स के हो सकते हैं। सबसे पहले देखो अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण, इसे क्या बोलते हैं, जब कोई पर्सन अपने आप से ही बात करे तो उसे हम बोलते हैं अंतःवैयक्तिक संप्रेषण। जैसे कि कई बार आप देखोगे खुद से ही किसी चीज़ को सोचते हो कि क्या मुझे ये चीज़ करना चाहिए, ये चीज़ नहीं करना चाहिए, वहाँ जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए। मतलब कि जब हम खुद से ही सोचते हैं, अपने आ, हमारे माइंड में ही कुछ ना कुछ चीज़ें चलती रहती है और हम सोचते रहते हैं, तो वो क्या है हमारा अंतः व्यक्ति व्यक्तिक संप्रेषण, जिसे हम इंग्लिश में बोलते हैं इंट्रा पर्सनल कम्युनिकेशन। उसके बाद में नेक्स्ट है अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण। जब हम दो या दो से ज़्यादा व्यक्ति के साथ में कम्युनिकेट करते हैं उसे बोलते हैं हम अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण।
उसके बाद में नेक्स्ट है जनसंचार। जनसंचार का मतलब क्या होता है कि जैसे कि आप देखोगे कई बार क्या होता है, पॉलिटिकल लीडर सब होते हैं, वो एक जगह पर प्रेजेंट रहते हैं और अपनी बातों को लाखों करोड़ों लोगों तक एक साथ पहुंचाते हैं, तो उसे हम कहते हैं जनसंचार। तो यहाँ पे तो चलो इसके बारे में थोड़ा सा पॉइंट मैंने आपको डिफाइन कर दिया, इसके बारे में डीपली भी डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले देखो, संचार की गतिशील प्रक्रिया न केवल बाहरी समाज में बल्कि मनुष्य के मन मन में ही चलता रहता है, जिसे हम बोलते हैं अंतः व्यक्तिक संप्रेषण। कि कई बार क्या हो जाता है कि हम खुद में ही सोचते हैं, हमारे जो थिंकिंग है हमारे माइंड में चलते रहते हैं, तो इसे हम एक मनोवैज्ञानिक प्रक्रिया कहते हैं, जिसमें व्यक्ति का जो मन रहता है उसके दायरे में ही संपन्न हो जाता है। उसकी जो निजी मतलब पर्सनल जो हमारे एक्सपीरियंस है, हमारे थॉट्स है, ये हमारे माइंड में हमारे मन में चलते रहते हैं, जिसका आकलन हम खुद भी करते हैं। अब इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल है, अगर हम ईश्वर से बातचीत करें या ईश्वर की आराधना करें तो ये अंतः व्यक्तिक संप्रेषण का सबसे बेस्ट उदाहरण है। क्योंकि इसमें क्या होता है कि हम कहते तो है गॉड से, लेकिन कहीं ना कहीं वो अपने आप में ही एक बातचीत है। इस वजह से जो भारत के जो ऋषि मुनि हैं या मनीषी हैं, उन्होंने ये कहा है कि अगर हमें सेल्फ इवेल्युएशन करना है, अपने बारे में ही जानना है, पहचानना है, तो यहाँ पर आत्म साधना पर बल दिया जाता है। किस तरीके से दिया जाता है? इंट्रा पर्सनल कम्युनिकेशन से, जिसे हम कहते हैं अंतः व्यक्तिक कम्युनिकेशन। जैसे यहाँ पे देखो जो फर्स्ट पॉइंट दिया गया है, इसी को हम कहते हैं इंट्रा पर्सनल कम्युनिकेशन, जिसमें हम खुद से ही बातचीत करते हैं। तो इस वजह से भारत में ऋषि मुनियों ने इसे एक सेल्फ इवेल्युएशन का सबसे अच्छा एग्जाम्पल बताया कि हम इसके थ्रू सेल्फ इवेल्युएशन कर सकते हैं और अपने बारे में काफ़ी ज़्यादा जान पहचान कर सकते हैं। जैसे कि मैं आपको एग्जाम्पल के थ्रू बताती हूँ, मान लो कि कोई प्रॉब्लम है और आप क्या करते हो कि अपने आप से ही सोचते हो और अपने आप से सोचते सोचते एक बेस्ट डिसीजन ले लेते हो, तो ये क्या हुआ, आपका एक तरीके से अपने सेल्फ इवेल्युएशन को अच्छे तरीके से किया है। तो सेल्फ इवेल्युएशन जो है, जिसे हम बोलते हैं आत्मविश्लेषण, कि खुद से ही खुद का विश्लेषण करते हैं, एनालाइज करते हैं, तो ये हमारी पहचान के लिए सबसे अच्छा दिया एक एग्जाम्पल है, ये एक अच्छा टाइप्स है, ये एक माध्यम है जिसके थ्रू हम अपने बारे में पहचान कर सकते हैं, इवेल्युएट कर सकते हैं, एनालाइज कर सकते हैं, विश्लेषण कर सकते हैं। तो वास्तव में देखो जो अंतः व्यक्तिगत संचार है मनुष्य के व्यक्तिगत विकास के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आप अपनी लाइफ में अगर आप खुद से ही कम्युनिकेट करते हो तो काफ़ी अच्छी बात है, अगर आप नहीं करते हो तो इसको ज़रूर से इम्प्लीमेंट करो अपनी लाइफ में, क्योंकि जब हम खुद से ही कम्युनिकेट करते हैं तो सबसे अच्छा तरीका होता है कि अगर आप किसी और से किसी चीज़ को शेयर करते हो तो वो चीज़ डिपेंड करता है कि हमें किसके बारे में बात करना, बट अगर एक नॉर्मल सी चीज़ है तो आपको अगर आप खुद से उसके बारे में बातचीत करते हो तो वो सबसे अच्छा तरीका होता है अपने बारे में जानने के बारे में और अपने आप को डेवलपमेंट की तरफ ले जाने में। तो यहाँ पर देखो ऐसा संचार जब दो या दो से व्यक्ति के बीच में होता है तो इसे कहते तो है इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन, लेकिन ये जो प्रोसेस है इसमें या तो हम मौखिक रूप से बातचीत करते हैं, कई बार हम स्पर्श का यूज़ करते हैं, मतलब टच का यूज़ करते हैं। जैसे कि अगर मान लो कोई आ, मतलब हमारी बातचीत के ऊपर डिपेंड करता है, हम कई बार क्या करते हैं, अगर आप किसी छोटे बस बच्चे से बात कर रहे हो तो वहाँ पर आप उसके साथ में कम्युनिकेट करोगे तो आप उसको टच करके करोगे, मतलब उसको या तो गोद में लोगे या उसका हाथ पकड़ोगे, मतलब इस तरीके से एक तरीके से टच करोगे आप उसको। या चेहरे के हाव भाव, मतलब कि हमारे जो एक्सप्रेशन है उसके थ्रू भी हम कर सकते हैं, या हमारे जो शरीर की मुद्राएँ होते हैं कि हम किस तरीके से एक्सप्रेशन कर रहे हैं, हम अपने हाथों को किस तरीके से बता प्रेजेंट कर रहे हैं या अपने मूवमेंट किस तरीके से हमारे चल रहे हैं, तो ये सारा भी जो हमारे कम्युनिकेशन के अंदर ही इंक्लूड किए जाते हैं, सारे हमारे संप्रेषण के अंदर ही आते हैं। तो इसी तरीके से इतने सारे जब चीज़ इंक्लूड किए जाते हैं, इस वजह से हम कहते हैं कि संप्रेषण का जो एरिया है काफ़ी ज़्यादा ब्रॉड है, जिसमें सिर्फ और सिर्फ हमारे मौखिक लिखित नहीं आते, बल्कि काफ़ी सारे ऐसे आते हैं, जैसे हमारे एक्सप्रेशन हो गए, हमारे टच हो गए, हमारे स्पर्श आ गए, हमारे फेशियल एक्सप्रेशन हो गए, काफ़ी सारे ऐसी चीज़ें हैं जो कि हमारे संप्रेषण में इंक्लूड किए जाते हैं। तो काफ़ी सारे ऐसे उदाहरण भी मिलते हैं, जैसे कि आप देखोगे जनसंचार में, उसके बाद में जो हमारा थर्ड पॉइंट था जनसंचार में संदेशों का संप्रेषण विशाल जन जन समुदाय के बीच में होता है। जैसे मैंने आपको बताया था स्टार्टिंग में कि मान लो कोई भी एक पॉलिटिकल लीडर है, या पॉलिटिकल लीडर छोड़ो, आप एक नॉर्मल सा एग्जांपल लेते हैं अपनी लाइफ से रिलेट करके, जैसे कि एक टीचर है, अगर वो क्लास में एक जगह स्टैंड करके अगर बता रहे हैं, उसके सामने कम से कम 100-200 बच्चे बैठे हुए, तो वो क्या है, एक तरीके से जनसंचारित तो है, जहाँ पर कोई एक बोलने वाला है और उसको सुनने वाले काफ़ी सारे ऐसे हैं, तो वो आ जाएंगे जन समुदाय के अंदर, जहाँ पर एक बताने वाला पर्सन रहता है, उसके सामने काफ़ी सारे ऐसे लोग रहते हैं, पर्सन रहते हैं जो कि उसकी बात को समझते हैं। तो यहाँ पर देखो ये जो व्यापक समुदाय है, पंचमेल खिचड़ी होता है एक तरीके से। इस प्रकार के संचार में किसी न किसी माध्यम की आवश्यकता रहती है, जिसे हम जन माध्यम कहते हैं, क्योंकि इतने सारे पर्सन जब हमारे सामने रहेंगे तो एक साथ काफ़ी तेज़ बोलना भी हर बार पॉसिबल नहीं हो पाता है कि हम बिल्कुल चिल्ला चिल्ला के ही बात करें। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, किसी न किसी मीडियम का यूज़ करते हैं। इस संचार में लोग एक स्थान पर तो मौजूद नहीं होते, इसलिए प्रत्यक्ष संचार नहीं कर सकते, क्योंकि जन संचार हमेशा डायरेक्टली रूप से किया जाए ये पॉसिबल नहीं हो पाता है, क्योंकि जन संचार में एक साथ लाखों करोड़ों तक बातचीत को पहुंचाया जाता है, तो वहाँ पर मीडियम का ही यूज़ किया जाता है। टीचर वाला एग्जाम्पल तो एक छोटा सा एग्जाम्पल है जिसे हम जनसंचार के एक छोटे से टाइप्स के रूप में मान सकते हैं, बट अगर हम जनसंचार को अगर एक लाइफ से रिलेट करके बात करें, एक रियलिटी की बात करें, तो जनसंचार का मतलब ये है, जैसे कि आप देखोगे टेलीविज़न पे कई बार क्या होता है कि अगर कोई भी एक पॉलिटिकल लीडर है, जैसे कि अगर हम प्राइम मिनिस्टर की ही बात कर ले, तो उनको अगर कुछ कहना है तो वो एक जगह प्रेजेंट होकर बातचीत करते हैं और उनके बातचीत को बिल्कुल पूरे इंडिया में, पूरे देश में फैलाया जाता है एक साथ एक ही टाइम पर, तो वो क्या है, जनसंचार है।
तो यहाँ पर देखो हम काफ़ी सारे ऐसे मीडियम का यूज़ करते हैं, जैसे कि हमारे मोबाइल हो गए, कंप्यूटर हो गए, इंटरनेट, रेडियो, हमारे संचार, सैटेलाइट हो गए, कैमरा, मॉनिटरिंग उपकरण, काफ़ी सारे ऐसे मीडियम है जिसका हम यहाँ पर यूज़ करते हैं और इन सभी का यूज़ करके ही हम अपने कम्युनिकेशन को ज़्यादा सक्सेसफुल और ज़्यादा इफेक्टिव बना पाते हैं। साथ ही साथ देखो अब तक की क्लास में हमने जितने भी चीज़ों को डिस्कस किया है, आई होप यहाँ तक आपको सारी चीज़ें समझ में आ गया होगा। जितने भी कॉन्सेप्ट को अभी तक हमने डिस्कस किया है उसके रिगार्डिंग अब यहाँ पे क्वेश्चन दिए गए हैं, तो आप इजीली इसको अटैम्प्ट कर सकते हो। अगर इसमें से कोई भी क्वेश्चन आए तो आप इसको अब इजीली अटैम्प्ट कर सकते हो। तो आई होप आपको क्लासेस समझ में आ रहा होगा। अगर कहीं पे भी कोई भी डाउट हो डाउट हो या हो जाता है, कई बार ऐसा होता है, तो आप उसे कॉमेंट कर लेना और मैं तुरंत ही आपको उसी कॉमेंट सेक्शन में ही मैं आपके जो भी डाउट रहेंगे उसको मैं क्लियर कर दूँगी। तो क्लासेस को बिल्कुल समझते हुए चलना, कहीं पर भी कोई डाउट हो तो उसको कॉमेंट सेक्शन में ज़रूर से शेयर करना। और अगर आपको सब कुछ समझ में आ रहा है बिल्कुल अच्छे तरीके से तो क्लासेस को लाइक ज़रूर से करना। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी ज़रूर से कर लेना, क्योंकि इस चैनल पे आपको काफ़ी सारी क्लासेस मिल जाएंगी बिल्कुल प्लेलिस्ट में। उसके बाद में जो हमारे नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है संप्रेषण के प्रकार, मतलब कि कम्युनिकेशन के कौन कौन से टाइप्स है। अब कम्युनिकेशन देखो, ज़रूरी तो नहीं है कि हम हर बार बोल के ही बातचीत करें या हम हर टाइम लिख के ही मैसेज करें या हर टाइम हम लेटर इन सभी का यूज़ करें। तो हमारे बातचीत के ऊपर, हमारे सिचुएशन के ऊपर हम ये चीज़ें डिपेंड करती है कि हम कौन से मीडियम का यूज़ करें। जो कम्युनिकेशन के जितने भी टाइप्स हैं हमारे सामने अवेलेबल, उनमें से हम किस टाइप का यूज़ करें ये हमारे ऊपर डिपेंड करता है और हम किसी एक टाइप्स का यूज़ करके अपने कम्युनिकेशन को कंप्लीट करते हैं। अब जैसे कि हमें पता है कि जो भाषा है वो एक अमूल्य संपत्ति है, मतलब जिसका कोई भी एक मूल्य नहीं है, कोई भी एक वैल्यू को हम फिक्स नहीं कर सकते, क्योंकि ये हमारे लाइफ का काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट पॉइंट एक पार्ट है और इसके विदाउट में हम बातचीत नहीं कर सकते, इस वजह से काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो यहाँ पर देखो काफ़ी सारे टाइप्स है, यहाँ पर कुछ जैसे प्रकार दे रखे हैं। सबसे पहले अमौखिक है, फिर मौखिक है, फिर लिखित है। अब अमौखिक संप्रेषण का मतलब क्या है? अमौखिक संप्रेषण का मतलब ये है जहाँ पर हम ना तो लिखते हैं ना तो हम बातचीत करते हैं, हम क्या करते हैं एक सिंबल के थ्रू, एक साइन के थ्रू बातचीत करते हैं। जैसे कि अगर आप क्लासेस में देखोगे, अगर टीचर कोई पढ़ा रहे हैं और हो सकता है कि क्लास में कोई डिस्टर्बेंस हो तो वो उस टाइम पे बोलते नहीं है, अपने आइज़ के थ्रू या अपने हैंड्स के थ्रू इस तरीके से बोलते हैं कि चुप हो जाओ। तो वो क्या है, वो एक अमौखिक संप्रेषण है जहाँ पर उन्होंने कुछ भी बोला नहीं है, जस्ट एक एक्सप्रेशन दिया है, जस्ट एक सिंबल को पहुँचाया, एक साइन के थ्रू ही अपनी बातचीत को प्रेजेंट कर दिया है। जैसे कि कई बार ऐसा होता है कि हम अपने एक्सप्रेशन के थ्रू अपने फेस से ही बता देते हैं कि हम किसी बातचीत के लिए खुश है या दुखी है या हम गुस्से में, तो ये क्या है, हमारा जो एक्सप्रेशन है, जो हमारे हाव भाव है, इसी को हम बोलते हैं अमौखिक संप्रेषण। तो ये देखो अमौखिक संप्रेषण की जो प्रक्रिया है इसमें हमारे चिन्ह हो गए, मतलब कि काफ़ी सारे सिंबल हो गए, संकेत हो गए, प्रतीक हो गए, हाव भाव हो गए, इन्हीं सब का प्रयोग किया जाता है। तो हमारे संस्कृति में काफ़ी सारे ऐसे प्रतीक है, चिन्ह है जिनका अमौखिक संप्रेषण प्रक्रिया के लिए प्रयोग किया जाता है। तो अब इनका जब प्रयोग किया जाएगा तो इनके बारे में नॉलेज भी होना चाहिए और ये नॉलेज हमारे लाइफ में मतलब एक स्टार्टिंग से जब हम बिल्कुल छोटे बच्चे होते हैं वहाँ से लेके आगे तक के लाइफ में बिल्कुल सीखते हुए चले जाते हैं। इसके लिए एक अलग से किसी चीज़ को एफर्ट लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। हम अपने डेली लाइफ में हर दिन मतलब कुछ ना कुछ इस तरीके से सीखते हुए बड़े होते हैं, तो यहाँ पर अलग से एफर्ट लगाने की ज़रूरत नहीं रहती है, बट इसका नॉलेज हमें होना चाहिए तभी हम इसको समझ सकते हैं। तो सबसे पहले देखो चिन्ह की बात करें तो इसका उपयोग दैनिक जीवन में चित्र हो गया, रेखा चित्र के रूप में हमें मिलता है। अगर प्रतीक हो गया इसको हम सिंबल बोलते हैं। जैसे कि आप देखोगे अगर आप रोड पे जा रहे हो तो आपको जगह जगह बोर्ड्स दिखाई देंगे, उन बोर्ड पे कुछ ना कुछ साइन लगे रहते हैं, कोई ना कोई प्रतीक रहता है जो कि किसी ना किसी बात को डिनोट करता है। जैसे कि आप देखोगे ये जो लाइट्स रहते हैं, येलो लाइट्स, रेड लाइट्स, तो इस तरीके के लाइट्स क्या है, हमें कोई बता तो नहीं रहा, कोई बोल तो नहीं रहा, ना कोई हमें लिख के दे रहा। हम क्या करते हैं उस लाइट को ही समझ के देख के समझ जाते हैं कि हमें क्या करना है। जैसे जैसे उसमें रेड लाइट जलेगी हमें पता चल जाएगा चल जाएगा कि अब हमें रुकना है। तो वहाँ पर क्या हुआ, आपको किसी ने ये तो नहीं कहा कि आप रुक जाओ, या आपको किसी ने लेटर तो नहीं दिया कि यहाँ पे रुक जाओ। आपने क्या किया, उस रेड लाइट को ही देख के आप समझ गए कि यहाँ पर मुझे रुकना पड़ेगा। तो ये क्या है, ये एक प्रतीक है जहाँ पर हमने अमौखिक संप्रेषण का यूज़ किया है। जैसे यहाँ पे ट्रैफिक पुलिस के का एग्जाम्पल भी दे रखा है कि वो एक कई बार क्या करता है, अपने हैंड्स के थ्रू ही सिंबल देते रहते हैं कि आप चलो या रुको, इस तरीके से। और काफ़ी सारे बोर्ड्स भी रहते हैं जो कि अमौखिक संप्रेषण के रूप में यूज़ किए जाते हैं। देन उसके बाद में नेक्स्ट है मौखिक संप्रेषण। अब मौखिक से तो आप समझ ही जाओगे कि जब भी हम बोल कर किसी चीज़ को बताते हैं वही कहलाता है हमारा मौखिक संप्रेषण। वहाँ पर वक्ता और जो श्रोता है दोनों आमने सामने होकर ओरल कम्युनिकेशन करते हैं। ये भी एक संप्रेषण का टाइप है और बिल्कुल ये फ्री, बिल्कुल एक स्वतंत्र तरीके से चलता रहता है। यहाँ पर इसमें चिल्लाने से लेकर भाषा के बोले गए शब्द तक आते हैं। मतलब अगर हम नॉर्मल तरीके से बातचीत करें या चिल्ला के बातचीत करें, मतलब कहने का मतलब ये है कि जब हम अपने वॉइस का यूज़ करके, अपने साउंड का यूज़ करके, मतलब एक तरीके से हम बोल कर जब अपने किसी भी चीज़ को बताएंगे, बोलेंगे, वही कहलाता हमारा मौखिक संप्रेषण, जहाँ पर हम बोल के सारी चीज़ों को बताएंगे। अब मौखिक संप्रेषण के रिगार्डिंग कुछ यहाँ पर सामान्य सुझाव दे रखे हैं कि सबसे पहले देखो शब्दों के चयन में हमेशा हमें सावधानी बरतनी चाहिए। देखो यहाँ पर ये जो पॉइंट दिए गए हैं इसको सिर्फ इसलिए नहीं दिया गया कि आपके syllabus के अकॉर्डिंग दिया गया है तो आपको कवर करना है, ये इसलिए दिए जाते हैं ताकि इनको पढ़ के हम कुछ ना कुछ समझ सके। तो यहाँ पर देखो सबसे पहले जो फर्स्ट पॉइंट दिया गया है इसमें ये कहा गया है कि जब भी हम बातचीत करते हैं तो हमें क्या करना चाहिए, अपने वर्ड्स को बिल्कुल केयरफुली यूज़ करना चाहिए। हमें कभी भी किसी गलत तरीके से या गलत वर्ड का यूज़ नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये हमारे एक तरीके से हमारे व्यक्तित्व को ही प्रेजेंट करते हैं कि हम कैसे नेचर के हैं। तो इसलिए हमें सावधानी पूर्वक अपने शब्दों का चयन करना चाहिए। बहुत तेज़ी से बोलने पर सुनने वाला व्यक्ति जल्द ही आपकी बातों में दिलचस्पी लेना बंद कर देता है। अगर हम चिल्ला चिल्ला के कोई बात को बताएंगे तो सामने वाला पर्सन का उसमें से इंटरेस्ट हट जाता है। इस वजह से हमें क्या करना होता है, हमेशा अपने वॉइस को एक पोलाइटली तरीके से यूज़ करना चाहिए, ना ज़्यादा धीमी गति में, ना ज़्यादा बिल्कुल स्पीडली या ना ज़्यादा काफ़ी तेज़ आवाज़ में। तो हमें क्या करना चाहिए, एक नॉर्मल जो एक टोन है उसको मेंटेन करके रखना चाहिए। ज़्यादा बोलने की प्रवृत्ति भी आमतौर पर घातक साबित हो जाता है और सच बताऊँ तो ये मेरे साथ भी है, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा बोलती हूँ।
तो कई बार ऐसा होता है, काफ़ी सारे पर्सन होगा, आप सब में से भी कई सारे ऐसे पर्सन होंगे जो जिनको सारे कहते हैं उनके लाइफ में, मतलब उनके फ्रेंड सर्कल में या फैमिली में कि तुम बहुत ज़्यादा बोलते हो। तो यहाँ पर ये क्या है, कई बार हमारे लिए ही ये घातक हो जाता है, गलत हो जाता है हमारे लिए ही, क्योंकि छोटे छोटे वार्तालाप को ध्यान से सुना और समझा जाता है। अगर आप फटाफट या जल्दी कुछ बार, हाँ, कई बार ऐसा होता है हमारे सर्कल सब में, फ्रेंड सर्कल में या हमारे फैमिली में कि हम फटाफट में कई सारी बातें बोल देते हैं, तो वहाँ पर सामने वाला पर्सन उतना इंटरेस्ट लेके नहीं समझता। वहीं अगर हम आराम आराम से अगर हम बातों को सही तरीके से प्रेजेंट करें तो सामने वाला पर्सन अच्छे तरीके से हमारी बातों को समझता है। तो इसलिए आप ध्यान रखना, ज़्यादा बोलने की जो हमारा नेचर रहता है उसको कम करने की कोशिश करना, और साथ ही मैं भी आपके साथ में इस चीज़ को इम्प्लीमेंट करूँगी अपनी लाइफ में। उसके बाद में नेगेटिव बॉडी लैंग्वेज का हमें यूज़ नहीं करना चाहिए। हमारे पोस्चर से ही हमारे असहजता महसूस होता है, क्योंकि कई बार देखोगे अगर आप अनकंफर्टेबल तरीके से बैठोगे उठोगे तो वहाँ पर आपको अनकंफर्टेबल फील होता है, सही महसूस नहीं होता है। इसलिए हमें सहज होकर अपने विचारों को भी रखना चाहिए, अपने जो नेगेटिव बॉडी लैंग्वेज है उसको थोड़ा सा मेंटेन रखना चाहिए, उसको थोड़ा सा सही करना चाहिए। जब कोई बोल रहा है तो उसके बीच में बातों को काटना नहीं चाहिए। सामने वाला पर्सन अगर कुछ बोल रहा है तो उसको धैर्य से सुने और उसको समझे, और जब वो बात को अपनी ख़त्म कर दे देन उसके बाद में ही आपको अगर चाहे कोई प्रश्न करना है, चाहे कुछ बात बताना, देन उसके बाद में ही आप अपनी बातों को रखें। लूज टॉकिंग करने की जो आदत होती है वो नुकसानदायक होता है, तो इससे हमें बचना चाहिए। बातचीत के दौरान ऐसे वर्ड से बचे जिसके अर्थ के बारे में आप निश्चित नहीं है, मतलब कि अगर हमें किसी चीज़ के बारे में नॉलेज नहीं है तो हमें उसके बारे में ज़्यादा नहीं बोलना चाहिए। अगर आपको हमें नॉलेज है तभी हमें उसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन को प्रोवाइड करना चाहिए, क्योंकि कई बार ऐसा हो जाता है कि हमें अगर सही से नॉलेज नहीं रहेगा तो हम क्या करेंगे, उतने सही तरीके से इन्फॉर्मेशन को नहीं दे सकते। इस वजह से हमें ऐसे वर्ड्स को, को कम यूज़ करना चाहिए जिनके बारे में हमें सही तरीके से नॉलेज ना हो। उसके बाद में है कि मौखिक संप्रेषण के मतलब कि ओरल कम्युनिकेशन के काफ़ी सारे बेनिफिट भी होते हैं। तो ये सारे बेनिफिट सबसे पहले दे रखा है, वक्ता को यदि लगता है कि उसके संदेश को नहीं समझा गया तो वो क्या करेगा, पुनः संप्रेषित कर सकता है। कि मान लो मैं आपको चीज़ को समझा रही हूँ और मुझे लगता है कि आपको समझ में नहीं आया होगा, तो मैं क्या करूँगी, अपने बातों को रिपीट कर दूँगी, या आप मुझसे बोलोगे कि इस चीज़ को दोबारा बता दो। अगर हम सामने सा, आमने सामने बैठते हैं फेस टू फेस, तो यहाँ पर ये चीज़ देखने को मिलती है कि सामने वाला पर्सन अगर कुछ बोल रहा है और सुनने वाला पर्सन उसको समझ नहीं पाता है तो वो तुरंत ही कह सकता है कि आप अपने वर्ड्स को रिपीट कर दीजिए। देन उसके बाद में नेक्स्ट है कि कई बार ऐसा हो जाता है कि हम कुछ बोलते हैं तो सामने वाले पर्सन को, या कई बार ऐसा हो जाता है कि कन्फ्यूज़न क्रिएट हो जाता है, तो हम अगर वहाँ पर ओरल कम्युनिकेशन कर रहे हैं तो हम उस जो भी एक कन्फ्यूज़न है उसको तुरंत ही क्लियर कर सकते हैं, क्योंकि हमें पता है कि सामने वाले पर्सन को नहीं समझ आया तो हमें उस चीज़ को रिपीट कर देना चाहिए। तो यहाँ पर ये बेनिफिट मिलता है ओरल कम्युनिकेशन में कि हम कन्फ्यूज़न को साथ ही साथ ही जो भी कोई भ्रम है तो उसको हम टाइम टू टाइम मतलब उसी टाइम पे एट ए टाइम पे ही उसको सॉल्व कर सकते हैं। वक्ता इससे संदेश प्राप्त करता है कि मनोभावों में उसकी जो फीलिंग है, इमोशन है, उसका जो विश्वास है, उसमें हम बदलाव ला सकते हैं कि सामने वाले पर्सन क्या सोचता है, उसको किस तरीके से सोचना चाहिए, इसमें हम चेंजमेंट ले, चेंज लेके आ सकते हैं।
संदेश जो है मतलब मौखिक जो संदेश है लिखित संदेश के बजाय अल्प समय में प्रसारित किया जा सकता है। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट लाइन है, क्योंकि हम ओरल कम्युनिकेशन में एक टाइम पे ही काफ़ी सारी बातों को बता सकते हैं। अब यहीं से देखो एग्जाम्पल के थ्रू मैं आपको बताती हूँ कि जैसे कि इस क्लासेस में जितने भी मिनट की हमारी क्लास रहती है उसमें मैं आपको कितनी सारी लाइन बता देती हूँ। अगर वही रिटर्न की बात करें तो मैं इतना सारा आपको नहीं बता सकती क्योंकि इतना लिखना तो मेरे लिए भी पॉसिबल नहीं हो पाएगा, ना आपके लिए उतना इंटरेस्ट बन पाएगा कि आप सिर्फ रीड कर करके ही देखते रहोगे। तो यहाँ पर क्या हो जाता है कि ओरल कम्युनिकेशन का ये बेनिफिट मिलता है कि हम कम से कम टाइम में ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन को प्रोवाइड कर सकते हैं जो कि हम लिखित में नहीं कर सकते। देन उसके बाद में जो नेक्स्ट पॉइंट है कि ओरल कम्युनिकेशन का एक बेनिफिट ये भी है, इसकी एक विशेषता ये भी है कि हम इसमें एक बड़े एरिया के साथ में, बड़े एक लार्ज स्तर पर, मतलब एक बड़े से समूह के साथ में एक साथ ही कम्युनिकेट कर सकते हैं, संवाद कर सकते हैं। अब जैसे कि अगर रिटर्न कम्युनिकेशन की बात करें तो हमें क्या करना पड़ेगा, जिस जिस पर्सन को हमें बताना पड़ेगा कोई भी बात तो हमें सबके पास में लेटर भेजना पड़ेगा। लेकिन अगर हम ओरल कम्युनिकेशन करेंगे तो एक साथ में हम काफ़ी सारे लाखों करोड़ों लोगों के साथ में एक साथ ही बातचीत कर सकते हैं। जैसे कि अगर क्लास में ही देख लो, जब टीचर पढ़ाते हैं तो उनके सामने काफ़ी सारे स्टूडेंट रहते हैं, वो उनको एक साथ ही पढ़ा देते हैं। क्यों पढ़ा देते हैं? क्योंकि उन्होंने ओरल कम्युनिकेशन का यूज़ किया। अगर वही रिटर्न का यूज़ करेंगे तो एक साथ इतना पॉसिबल नहीं हो पाता है। तो ओरल कम्युनिकेशन का ये एक बेनिफिट मिल जाता है। उसके बाद में जो ओरल कम्युनिकेशन के कुछ लॉस भी है, मतलब कुछ उसके नेगेटिव है, डीमेरिट्स भी है। सबसे पहले देखो जो मौखिक संप्रेषण है ये फिक्स नहीं रहता है, ये स्थायी नहीं रहता है, क्योंकि कई बार क्या हो जाता है कि हमें हर चीज़ एक प्रूफ के तौर पर चाहिए। मान लो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, काफ़ी ज़्यादा अगर कोई इंपॉर्टेंट बात हो दो या दो से ज़्यादा लोगों के बीच में, तो वहाँ पर अगर ओरल में बताए तो हो सकता है कि सामने वाला पर्सन बाद में अपनी बात से पलट जाए, लेकिन अगर वही चीज़ें रिटर्न में होगी तो वो एक सबूत बन जाता है, एक वो आ, हमारा डॉक्यूमेंट जो है बिल्कुल मान्यता, उसका एक मान्यता मिल जाती है साक्ष्य के रूप में, मतलब एक प्रूफ के तौर पर बन जाता है। तो ओरल कम्युनिकेशन का एक ये नुकसान ये है कि अगर हम ओरल कम्युनिकेशन के थ्रू बातचीत करते हो और और अगर हमारी बातचीत काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है तो सामने वाले पर्सन के नेचर के ऊपर डिपेंड हो जाता है कि वो हमारे बातचीत को बिल्कुल स्थायी रूप से लेगा या नहीं लेगा या अपनी बात से पलट ना जाए। उसके बाद में सेकंड है, यदि वक्ता बोलने में कुशल नहीं है, मान लो हो सकता है कि जो बात को बता रहा है वो अब बातों को सही तरीके से प्रेजेंट ना कर पा रहा हो, कि उसके अंदर ये स्किल नहीं है कि वो सही तरीके से अपने बातचीत को प्रेजेंट कर सके, तो यहाँ पर थोड़ा सा प्रभाव जो है वो उचित पैदा नहीं कर सकता कि जितना इफेक्टिव एक अच्छे तरीके से बोलने वाला पर्सन कर सकता है वो एक दूसरा पर्सन जिसके पास में ये कैपेबिलिटी ये एबिलिटी नहीं है तो वो क्या कर सकता है, इफेक्टिव कम्युनिकेशन को नहीं कर सकता। उसके बाद में नेक्स्ट बताया गया है, कई बार मौखिक संप्रेषण जो है कार्यालय दृष्टि से उचित नहीं माना जाता है। अगर हम एक अपने ऑफिशियली वर्क के रूप में देखें तो वहाँ पर ओरल कम्युनिकेशन को ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं दिया जाता, वहाँ पर रिटर्न के रूप में ही सब कुछ माना जाता है, रिटर्न के तौर पर ही सब चीज़ को वहाँ पर अप्लाई किया जाता है, सब चीज़ को रिटर्न में ही लेके चलते हैं। वहीं पर अगर हम बात करें नेक्स्ट पॉइंट की, तो यदि श्रोता द्वारा बातों को तोड़ मरोड़ कर प्रस्तुत किया जाता है तो अर्थ का अनर्थ हो जाएगा। मतलब कि कई बार ऐसा हो जाता है कि हम डायरेक्टली अगर अपनी बातचीत को ना प्रेजेंट करें, अगर हम काफ़ी ज़्यादा घुमा फिरा के बोले तो हमारी बात चाहे कितनी भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्यों ना हो, वो ज़्यादा इफेक्टिव नहीं हो पाता है। तो इसलिए हमें क्या करना चाहिए, रिटर्न कम्युनिकेशन में बट ऐसा नहीं हो पाता है। हम क्या करते हैं, अगर हम थोड़ा सा बातों को लेंथी भी कर देते हैं तो भी वो क्लियरली समझ में आ जाता है। अगर हम ओरल कम्युनिकेशन में डायरेक्टली अपनी बातों को प्रेजेंट ना करें तो वहाँ पर थोड़ा सा कन्फ्यूज़न क्रिएट हो सकता है। तो ये सारे पॉइंट आपको समझ में आ गए होंगे। उसके बाद में नेक्स्ट है कि जो मौखिक संप्रेषण के जितने भी मीडियम है उसको हम दो टाइप्स में डिवाइड करते हैं। सबसे पहले है परंपरागत माध्यम और जो नेक्स्ट है आधुनिक माध्यम। अब नाम से ही आपको पता चल रहा होगा कि परंपरागत माध्यम का मतलब ये है जो काफ़ी लंबे टाइम से चलते हुए आ रहे हैं, और आधुनिक माध्यम का मतलब ये है कि जो आज के टाइम में थोड़ा सा टेक्नोलॉजी टेक्नोलॉजी में जो चेंज हो के नए नए हमें चेंजेस देखने को मिलते हैं, उसके अकॉर्डिंग जब डिवाइड किया जाता है तो उसे हमको बोलते हैं आधुनिक माध्यम। तो सबसे पहले दे रखा है देखो परंपरागत संप्रेषण माध्यम। अब देखो जो परंपरागत माध्यम है ये हमारी ग्रामीण संस्कृति की देन है, मतलब कि इसे सबसे पहले ग्राम मतलब एक तरीके से हमारे गांव से जुड़ी हुई है ये। तो इस परंपरागत में कौन कौन से ऐसे मीडियम है, जैसे कि लोकगीत हो गया, लोक नृत्य हो गया, लोक कथा, लोक नाट्य, कठपुतली अभिनय। कई बार आप देखा होगा आपने, आजकल तो देखने को नहीं मिलता, बट काफ़ी टाइम पहले पुरानी बात में अगर देखें तो कठपुतली के थ्रू वहाँ पे काफ़ी सारे ऐसे एक्टिंग दिखाए जाते थे, नाटक दिखाए जाते थे, जो कि आज भी प्रभावशाली संप्रेषण के माध्यम होते हैं कि आज के टाइम में भी अगर इसे देखा जाए तो काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव रहता है, काफ़ी ज़्यादा लोग इसे इंटरेस्ट लेते हैं। ये कलाएँ आज भी जो हमारे गांव साइड है वहाँ पे आज भी थोड़े से देखने को मिलते हैं, क्योंकि आज भी वहाँ पर कोई ना कोई तरीके से इस चीज़ों को अभी तक रेगुलर लेके चलते हुए आ रहे हैं। कई बार क्या हो जाता है कि ये सारी चीज़ें हमारे अंधविश्वास हो गया, हमारे जो नशा हो गया, मतलब कि एक जो गलत तरीका है, जनसंख्या नियंत्रण हो गया, कुपोषण हो गया, अस्वस्थता हो गया आदि सामाजिक बुराइयों के विरुद्ध, मतलब इसके अगेंस्ट में जाके एक जागृति पैदा करने में ये हेल्पफुल होते हैं। इस वजह से ही आज के टाइम में भी ये जो मीडियम है परंपरागत माध्यम आज भी चल रहे हैं, क्योंकि इनके थ्रू ही हमें क्या करते हैं, इफेक्टिव तरीके से अपनी बातचीत को प्रेजेंट कर पाते हैं। एक नाटक के थ्रू, एक कठपुतली हो गया, इन सभी के थ्रू, लोक कथा के थ्रू। कई बार आप देखोगे भी स्कूल कॉलेजेस में भी नाटक के थ्रू कोई ना कोई एक हमें यहाँ पे मोरल दिया जाता है। तो यहाँ पर इन सभी चीज़ों का यूज़ किया जाता है। है तो परंपरागत, बट बट आज के टाइम में भी ये एक तरीके से चलते हुए आ रहे हैं, क्योंकि इसका जो प्रभाव है, इसका जो एक हमारे ऊपर जो इफेक्टिव है वो काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव तरीके से रहता है, इस वजह से काफ़ी ज़्यादा प्रभावशाली है। ये इफेक्टिव इस तरीके से भी है क्योंकि आज भी लोगों का इस पे से एक निकटता, एक स्थानीयता और एक विश्वसनीयता बनी हुई है। लोग अब भी इस पर एक ट्रस्ट करते हैं, इसमें इंटरेस्ट लेते हैं। इस वजह से ही आज के टाइम पे भी ये जो एक मीडियम है परंपरागत संप्रेषण का, ये आज भी लगातार चलते हुए आ रहे हैं, क्योंकि इसके थ्रू जब भी किसी चीज़ को बताया जाता है तो वो हमारे स्वास्थ्य पे, हमारे शिक्षा पे, हमारे समाज कल्याण में कई तरीके से इफेक्टिव डालते हैं। काफ़ी सारे ऐसे योजनाएं हैं जिसको परंपरागत माध्यम से ही प्रेजेंट किया जाता है, उसमें आधुनिक माध्यम का यूज़ नहीं किया जाता है, क्योंकि परंपरागत माध्यम के थ्रू में जब हम किसी भी चीज़ को प्रेजेंट करते हैं तो वो काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव वाइब्स लेके आते हैं, पॉजिटिव इफेक्ट डालते हैं लोगों के ऊपर। इस वजह से इसका यूज़ किया जाता है। आज के रेडियो, टेलीविज़न परंपरागत माध्यम के ही विकसित रूप है, क्योंकि है तो ये आधुनिक रूप से, लेकिन कहीं ना कहीं जो परंपरागत स्रोत स्रोत है हमारे, उसी में ही थोड़ा सा डेवलप करके नए बने हुए हैं। तो है तो वो आधुनिक, बट बने हुए हैं वो परंपरागत संप्रेषण माध्यम से ही। उसके बाद में जो नेक्स्ट है आधुनिक संप्रेषण माध्यम। अब आधुनिक के नाम से ही पता चल जाएगा, आज के टाइम में जितने भी रेडियो है, टेलीविज़न है, कंप्यूटर है, हाइब्रिड मेल सर्विसेज हो गया, इंटरनेट हो गया, हमारे वीडियो हो गया, हमारे काफ़ी सारे ऐसे सैटेलाइट हो गए या व्हाट्सअप हो गया, काफ़ी सारे ऐसे ऐप्स हो गए हमारे आज के टाइम में, फेसबुक, ट्विटर, ये सारे क्या है हमारे कम्युनिकेशन का ही एक माध्यम है जिसको हम बोलते हैं आधुनिक संप्रेषण माध्यम, जो कि आज के कुछ सालों से चलते हुए आ रहे, काफ़ी लंबे टाइम से चलते हुए नहीं आ रहे, तो इसको हम बोलते हैं आधुनिक संप्रेषण माध्यम। और ये जो आधुनिक संप्रेषण माध्यम है इसने लोगों पे काफ़ी ज़्यादा बदलाव लेके आया है, क्योंकि इसके थ्रू हम एक साथ में काफ़ी सारे इन्फॉर्मेशन को ले सकते हैं। कभी सूचनाओं के तरसते संसार संसार में अब सूचनाओं की बाढ़ सी आ गई है, मतलब कि अगर हम परंपरागत माध्यम की यूज बात करें तो वहाँ पर एक साथ बड़े इन्फॉर्मेशन को प्रोवाइड करना पॉसिबल नहीं था। वहीं अगर हम आज के टाइम की बात करें, आधुनिक संप्रेषण की बातचीत करें, तो यहाँ पर एक साथ ही काफ़ी सारे इन्फॉर्मेशन को हम बिल्कुल तुरंत ही, बिल्कुल एक मिनट में हम काफ़ी सारे लोगों तक पहुंचा सकते हैं। तो इस वजह से ही जो आधुनिक संप्रेषण माध्यम है काफ़ी ज़्यादा पॉपुलैरिटी में है, क्योंकि इससे काफ़ी सारे बेनिफिट मिलते हैं। परंतु जो सकारात्मक प्रभाव के साथ साथ इसके जो एक नेगेटिव जो खतरा है वो भी हमारे लाइफ के साथ में जुड़ जाता है, क्योंकि आधुनिक संप्रेषण माध्यम हमारे लिए जितना बेनिफिट है, जितना ज़्यादा हमारे लिए बेनिफिशियल है, उतना ही ज़्यादा हमारे लिए नुकसान भी है। तो है तो चलो ये माध्यम ही, बट इसका फिर भी यूज़ किया ही जाता है, क्योंकि हमारे लाइफ का इंपॉर्टेंट पार्ट बन गया है। और आज के टाइम पे जहाँ पर इतने सारी टेक्नोलॉजी का यूज़ किया जाता है, अगर हम यहाँ पे आके आधुनिक संप्रेषण माध्यम का यूज़ नहीं करते हैं तो यहाँ पर हमारी लाइफ में काफ़ी सारे हमें प्रॉब्लम को देखने को मिल सकते हैं। इस वजह से आधुनिक संप्रेषण माध्यम को भी इम्पोर्टेंट ही माना जाता है। दोनों मीडियम का अपने अपने जगह पे काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट है, काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है।
सो आई होप ये सारी क्लासेस में जितना भी अभी तक हमने कवर कर लिया कर, किया है आज की इस क्लास में आपको सारे पॉइंट क्लियर हो गया होगा। साथ ही फीडबैक जरूर से देना आज की क्लास आपको कैसे लगी। आज की इस क्लास में बस इतना ही रखते हैं। आगे के जो कॉन्सेप्ट आपको दिखाई दे रहे सबसे पहले है लिखित संप्रेषण। यहाँ से आगे के जो भी कॉन्सेप्ट है उसको हम अपनी नेक्स्ट क्लास में कवर करेंगे। आज की इस क्लास में बस इतना ही रख लेते हैं। तो फीडबैक में ज़रूर से बताना कि आज की क्लास आपको कैसी लगी। साथ ही आपके पास कोई भी सजेशन हो रिगार्डिंग क्लासेस या कोई भी प्रॉब्लम हो, कोई भी डाउट हो तो उसको ज़रूर से शेयर करना और क्लासेस को लाइक और शेयर करना ना भूलें। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी ज़रूर से कर लेना। चैनल आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा इन फ्यूचर तक के लिए। तो क्लासेस को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। अगर आपने ऑलरेडी सब्सक्राइब कर रखा है तो उसको ज़रूर से शेयर करना। मिलते अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care and thank you so much.